आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो। हमने कहा कि दो डेंजरस सिचुएशन हुए थे जानवरों के साथ।
हाँ, जानवरों के साथ नहीं, मैं एक गलत जंगल में फंस गया था जाम्बिया में। जाम्बिया में क्या कहते हैं, एक नॉर्थ लुआंगवा नेशनल पार्क है और साउथ लुआंगवा नेशनल पार्क है। मेरे को डिफरेंस नहीं पता था कि नॉर्थ लुआंगवा से आप साइकिल करके जा सकते हो नेशनल पार्क से, और साउथ लुआंगवा में मैक्सिमम शेरों की डेंसिटी है, लायंस की डेंसिटी है जाम्बिया में या शायद पूरे अफ्रीका में।
लैंडस्केप कैसा है? ग्रासलैंड।
भयंकर जंगल है और ग्रासलैंड, मतलब अंदर पूरी डेंस ओवर अंडर ग्रोथ है जंगल के बीच में। और मैं गलती से साउथ लुआंगवा नेशनल पार्क में घुस गया। गलती से क्या, मुझे पता ही नहीं था कि वहाँ पे फॉरबिडन है जाना साइकिलिस्ट का, और वहाँ पे बहुत ज़्यादा शेर रहते हैं।
एक मिनट, अभी I think we should switch on the screen थोड़ी एक्सपीरियंस के लिए। ये पॉडकास्ट की एक नई एक नया फैक्टर है।
अच्छा, ओके ओके ओके। ये ये है जंगल, ये जिसमें रास्तों से उतर रहा था। ये एस्कार्पमेंट है, एक
वाह। एंड आसपास जानवर है,
जंगल है, पूरा जंगल है। अब तो रास्ता इतना ख़राब था कि मेरे को अपना सामान हटाना उतारना पड़ रहा था साइकिल से।
plus you have to be aware कि आसपास एनिमल्स है कि नहीं,
हम्म पानी का सोर्स केवल ये था, और मैं बिना फिल्टर किए इसी से मैंने जाके पानी पिया इस नदी से, ये क्योंकि हाँ, क्योंकि मैं इतना थक गया था कि मैं फ़िल्टर निकालने के भी उसमें नहीं था, और इतनी ज़्यादा प्यास लग रही थी।
बिना फिल्टर के है। पर
और दो दिन तक कोई गाड़ी नहीं आई, कुछ नहीं आया, क्योंकि मैं सोच रहा था मैं लिफ्ट ले लूँ और इस जंगल से निकल जाऊँ, क्योंकि शेर बहुत ज़्यादा थे इस जंगल में और हाथी बहुत ज़्यादा थे।
दिखे,
नहीं, नहीं दिखे मेरे को रास्ते में, क्योंकि दिन के टाइम नहीं दिखते वो रोड पे।
बट यहाँ आपके स्पेशल फोर्सेस स्किल काम आते हैं।
हाँ यार, मतलब कि चीज़ को न, जैसी सिचुएशन है आप उसको बदल तो सकते नहीं हो, तो आप कितना काम रह सकते हो वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। और आप कुछ नहीं कर सकते। मैं मैं हमेशा एक डंडा, जिस पे साइकिल टिकी हुई है ना, एक डंडे पे टिकी हुई है शायद इसमें है, तो वही मेरे पास एक हुआ करता था स्टिक, जिससे आप कुछ कर सकते हो। ये ऐसा रास्ता था, ये मैंने पता नहीं कैसे साइकिल पुश करी है इतने लंबे टाइम तक, रेत ही रेत थी पूरे रास्ते में, और मेरी साइकिल सत्तर किलो की थी, और अगर एम टी बी टायर होते हैं तो थोड़ा कंफर्टेबली आप कर सकते हो, पर वो भी नहीं था। और दो दिन तक मुझे कोई नहीं दिखा इस जंगल में।
पर सॉरी, बट आप ये पानी पी रहे हो, डायरिया का डर नहीं रहता?
यार मैंने ऑस्ट्रेलिया में तो ये तो फिर भी साफ़ नदी थी, मैंने तो ऑस्ट्रेलिया में से मिट्टी वाला पानी पिया है कि बिल्कुल ही। और वहाँ पे नालाबोर डेजर्ट में और रेन वाटर के टैंक लगे रहते हैं, उसके अंदर काई जमी रहती है, मैं उसी से निकाल निकाल के पानी पीते रहता था। तो टचवुड मेरे को कुछ हुआ नहीं। मैं दवाइयाँ कैरी करता हूँ, but if you get sick here then you can't do anything, you are fucked.
पर ओके, डायरिया कभी होता था ट्रैवलिंग के दौरान?
नहीं, मेरे को, मैं कभी बीमार नहीं पड़ा, ना कभी डायरिया हुआ हो मेरे को।
कैसे? पर
और मैं कभी पानी फ़िल्टर वाला पीता नहीं, मैं कभी बॉटल, मैं आदत डालता हूँ कि जब मैं बाहर जा रहा हूँ तो मैं वही पानी पीऊँ जो लोकल्स पी रहे हैं, क्योंकि तुमको हमेशा फ़िल्टर वाली बॉटल तो आपके बिस्लेरी तो खरीद नहीं सकते हर बार, and it adds to lot of expense.
तो जो टैप वाटर, और केन्या में ऐसा ऑस्ट्रेलिया टाइप तो है नहीं कि टैप वाटर इज़ वहाँ पे सारा बिल्कुल सुपर फिल्टर, पर वहाँ के लोकल लोग जो पीते हैं मैं वही पीता हूँ, वो टैप वाटर पीते हैं सारे, तो मैं भी टैप वाटर ही पीता था। यहाँ पे भी मैं नदी से ही पानी पी रहा हूँ, यहाँ साले यहाँ तो लोकल भी नहीं पीते पानी यहाँ का, क्योंकि लोकल है ही नहीं एक्चुअली, कुछ था ही नहीं जंगल में, जानवर ही पीते थे।
अब बीमार हुए नहीं?
एक बार हुआ था, बुखार हो गया था, पर वो एलर्जी थी मेरे को एक, वो अलग कहानी है, वो एलर्जी के कारण मेरे को बहुत एक सौ दो बुखार हो गया था बहुत लंबे टाइम तक।
ये क्या है सर?
हाँ तो यार वो साउथ लुआंगवा में ना ये ऐसा टरेन था, एक तो बहुत ऊंची पहाड़ी से एस्कार्पमेंट जो पिछले वाले उसमें दिख रहा था, मैं पहाड़ी से नीचे साइकिल लेकर आ रहा था, तो वो एक हज़ार मीटर का सीधा फॉल था, स्ट्रेट फॉल।
हम्म।
और वहाँ पे मतलब फोर बाय फोर भी बड़ी मुश्किल से अप डाउन होती थी। तो वहाँ से मैं नीचे आया, और नीचे आने के बाद ये पूरा ऐसा टरेन था जहाँ पे मेरे को पूरी साइकिल पुश करनी थी, पुश करके, तो मतलब it was very very exhausting. और ये बहुत डेंस जंगल है दोनों तरफ, कुछ नहीं दिखता है। करना अगला फोटो, ये उसका वीडियो है।
Go to the next.
तो वो मैं जो बता रहा था कि मतलब इतनी हालत ख़राब थी मेरी, और कई चढ़ाइयाँ इतनी ज़्यादा स्टीप थी कि मेरे को पूरी साइकिल अनलोड करनी पड़ती थी। फिर मैं साइकिल आगे लेकर आता था, फिर पूरा सामान उठा के लाता था, और सामान उठाने के लिए ऐसे मेरे को तीन चक्कर लगाने पड़ते थे। और जब कुछ खाने को नहीं है, पीने का बहुत ही लिमिटेड पानी था मेरे पास।
सोते कैसे थे रात को?
अभी वो टेंट लगाया, ये वो जो मैं रास्ते से नीचे आ रहा हूँ, वो जो एस्कार्पमेंट में बता रहा था ना।
हम्म।
चलो अगला, ये तो उसी वहीं के जंगल के फोटोग्राफ हैं। ये ऐसे सोता हूँ।
ऐस, ऐसी टेंट?
हाँ ये टेंट है, वो जो साफ़ किया वो मैंने साफ़ करा था शाम को जगह टेंट लगाने के लिए।
नाइस बियर्ड।
हाँ <laughs> अभी थोड़ा जेंटलमैनली हो गया हूँ।
<laughs> पर नहीं, अच्छी लग, हॉट लग रहे हो।
हाँ मतलब ऐसे ही रहना चाहिए, वो ठीक है, बेटर है।
<laughs> रात को जब आप सोते थे तो आसपास शेर घूम रहे,
हाँ तो ये जगह थी जहाँ मैं ना चार बजे मैंने साइकिल चलानी बंद कर दी। एक तो वहाँ पे सेसे फ्लाइज होती हैं, सेसे बोलते हैं उसको, वो बहुत बुरी तरह काटती हैं। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा सेसे फ्लाइज थी, तो आप कुछ नहीं कर सकते, आप उड़ाते रहो, भारी मात्रा में मक्खियाँ होती हैं। तो मैं चार तीन बजे मैंने साइकिल चलानी बंद करी, मैं किनारे में बैठा रहा चार साढ़े चार बजे तक, ये दूसरा दिन था। मैंने सोचा कोई गाड़ी आएगी मैं लिफ्ट ले लूँगा, क्योंकि रात को ये जंगल बहुत ही ख़तरनाक था, यहाँ पे सोना बहुत ही वो डेंजरस था। कोई गाड़ी नहीं आई, कोई बंदा नहीं, कुछ भी नहीं आया। फिर मैंने वो जगह साफ़ करी है, रोड से करीब सौ मीटर अंदर थी। फिर मैंने टेंट लगाया, और खाना बनाने की भी मेरी दम नहीं थी, मैं इतना थका हुआ था, तो बस ब्रेड के ऊपर मैंने चीज़ और वो जैम लगा के मैं खा के सो गया। और पर थके होने का ये फ़ायदा होता है ना कि आपको नींद जल्दी आ जाती है, तो रात को क्या हो रहा है क्या चल रहा है कुछ पता नहीं।
पर आप कॉन्शियस हो कि आसपास लायंस है।
हाँ हंड्रेड परसेंट कॉन्शियस था मैं कि आसपास लायंस है, क्योंकि ये इनफेमस जगह थी लायंस के लिए।
फिर मैं जब सुबह उठा तो मेरे को आसपास पग मार्क्स भी दिखे, बहुत बड़े बड़े पग मार्क्स थे वो, कैट टाइप के।
कि आसपास लायंस शायद आए और सोचा कि अरे ये तो अपने जैसा है।
हाँ और <laughs> और हाथी के तो मेन उस पे जो रोड जो बिल्कुल ही पचास मीटर इधर थी उस पर तो पूरे हाथियों का झुंड गया हुआ था, वो तो हाथी के आपको दिख जाते हैं पग मार्क्स बहुत बड़े।
<laughs> फिर निकल गए।
इसके नीचे एक और वो है जो एक दिखेगा कि वो जंगल कितना घना था। हाँ ये मैंने ड्रोन तो पहले दिन रात को किस्मत से मेरे को ये बहुत कहीं मेरे को रहने की टेंट करना चल नहीं रहा, जगह नहीं मिली मेरे को कहीं पे भी वो करने की।
प्ले ये क्या हो रहा है?
हाँ तो ये ड्रोन से मैंने शूट किया है, तो ये मेरे को किस्मत से एक छोटी सी क्वेरी मिल गई थी या जंगल के बीच में उन्होंने कुछ मिट्टी विट्टी निकाली होगी।
पर यहाँ क्यों ठहरे?
तो
क्योंकि सेफ होती है ये जगह।
नहीं, शाम हो गई थी यार, कहीं जगह नहीं थी, तो किस्मत से मेरे को जगह मिल गई, नहीं तो फिर मुझे कहीं वैसी जंगल साफ करना पड़ता। ये किस्मत से मेरे को थोड़ी सी कटिंग मिल गई रोड के बगल में भी, ऊपर से दिखेगा रोड कहाँ जा रही है और अभी पता चलेगा कि कैसा जंगल है, और ये इतनी सी कटिंग है।
ओह फक। एंड शायद आपसे सौ मीटर दूर ही है।
हाँ ये सामने से रोड जा रही है ना, ये जा रही है रोड, उस नीचे दिख रही है ना, कच्चा ट्रैक।
मैं मैं जानवरों के बारे में सोच रहा हूँ सर। मतलब अगर इतना डेंस जंगल दिख रहा है, ऑब्वियसली इंसेक्ट्स है, एनिमल्स है,
हाँ हाँ, अरे ये तो भरा पड़ा है, सबसे ज़्यादा फेमस है जंगल safari के लिए ये जंग वहाँ पे।
आप लिटरली एक डेंस जंगल के बीचों बीच हो।
हाँ बिल्कुल अकेले, और कोई मतलब कोई आदमजात है ही नहीं कई किलोमीटरों तक। ये तो छोटा सा वीडियो है एक्चुअली, ये पूरा मैंने वो करके लिया था।
रात को क्या रात को क्या सुनाई दे रहा था?
यार सो जाते हैं यार, मेरे को कोई टेंशन नहीं होती, मैं सो जाता हूँ, मैं नहीं सोचता इतना।
क्योंकि लायंस नॉक्टर्नल होते हैं
हाँ हाँ नॉक्टर्नल होते हैं।
और रात को हंट करते हैं।
हम्म।
I don't know कैसा माइंडसेट।
हाँ मतलब वो बहुत न्यूट्रल होना पड़ता है उसके लिए कि अगर इतना डर है चीज़ों का तो फिर आप ये काम नहीं कर सकते हो। और पता है ये भी मतलब एक तरीके का ये मैंने बहुत सारे ज़िंदगी में डिसीजन ना प्रोबेबिलिटी के हिसाब से लिए हैं, कितने लोगों को शेर ने खाया है, कम लोगों ने खाया है।
<laughs>
तो मेरे को जो चीज़ ठीक लगती है स्टैटिस्टिक्स से मैं ले लेता हूँ। तो अभी मैंने पूरा वो भी किया है इसके चारों तरफ वाला, और भी मेरे वीडियोज़ हैं, तो बहुत ही ज़्यादा घना जंगल था। तो नमीबिया के भी हैं अगर देखने फोटोग्राफ्स ऊपर तो।
नहीं, एक्चुअली जस्ट थोड़ा we'll take a pause from that.
हाँ
Lions दिखे इन पर्सन?
नहीं, एलिफेंट्स बहुत ज़्यादा,
पर अफ्रीकन एलिफेंट्स बहुत अग्रेसिव होते हैं।
बहुत अग्रेसिव होते हैं। इंडियन एलिफेंट से बहुत अलग हैं अफ्रीकन एलिफेंट्स।
अगर एक इंडियन एलिफेंट और अफ्रीकन एलिफेंट को साथ में रखा तो क्या होगा?
ये मेरे को लगता है हमारे इंडियन एलिफेंट ना बहुत स्पिरिचुअल किस्म के वो हैं।
<laughs> सच है, क्यूट होते हैं।
<laughs> बहुत शांत है वो, क्यूट होते हैं बहुत ज़्यादा, उनके चेहरे पे एग्रेशन नज़र नहीं आता इंडियन एलिफेंट्स के, और वो हमारे अफ्रीकन एलिफेंट्स का तो बहुत चेहरे पे वो आता है।
अफ्रीकन एलिफेंट्स
उनके तो कान भी इतने बड़े, सूंड भी अलग तरीके की होती है, तो लगते हैं वो उस टाइप के।
अग्रेशन दिखती है। हम्म,
इंडियन एलिफेंट्स तो बहुत क्यूट हैं। फिर हमने मतलब हमारी सोसाइटी का हिस्सा रहे हैं इतने टाइम से Indian elephants, South Asian society का भी, तो साउथ ईस्ट एशियन वगैरह में भी, तो वो तो हमारे कल्चर का हिस्सा है एलिफेंट्स।
ब्रोज हैं अफ्रीकन एलिफेंट्स, ब्रोज नहीं है।
हाँ बिल्कुल, हमारे तो गणेश जी भी हैं, वो तो हमेशा साथ ही रहते हैं टाइप्स में, तो ये बिल्कुल घरू हिसाब किताब है।
हम्म, पर आपको वाइल्ड में दिखे?
हाँ हाँ वाइल्ड में बहुत दिखे एलिफेंट मेरे को, हैं वीडियोज़ इसमें नहीं डाले मैंने।
डू दे नोटिस यू? क्योंकि कहते कि एलिफेंट्स आईसाइट इज ग्रेट, तो They notice.
हाँ हाँ हाँ, आई साइट और मेमोरी, मेमोरी भी अगर तो आपने किसी को एलिफेंट को कभी भी किसी ने हार्म करने की कोशिश करी, एलिफेंट्स आए वापस बदला लेने के लिए और उनको याद रहता है। पर बोत्सवाना में तो एलिफेंट हाईवे है एक, बहुत 300 किलोमीटर वहाँ हाथी आती हैं। मेरे पास हैं वीडियोज़, इसमें भी हैं, दिखाऊंगा बाद में।
उन, उनसे डर लगता था?
यार चुपचाप से निकल जाओ फ्रैंकली, तो इसीलिए मैं ऐसे देखता भी नहीं था ज़्यादा, चुपचाप से निकल जाता था, थोड़ा कैमरा घुमा के रिकॉर्डिंग कर ली टाइप से मैं। पर
आई कांटेक्ट भी नहीं करते थे उनके साथ,
यार वैसे जनरली वो एलिफेंट ऐसे अटैक नहीं करते। जो मेल एलिफेंट अकेला घूम रहा है वो डेंजरस है, पर अगर झुंड है वो, मतलब लड़कियां हमेशा से शांत रहती हैं ना हर स्पीशीज़ की, तो जहाँ पे झुंड है वो तकरीबन यू कैन बी श्योर कि ऐसा कुछ नहीं। जहाँ सिंगल मेल एलिफेंट है वो बहुत डेंजरस है,
स्पेशली अगर गर्म हो चुका है तो।
हाँ, तो उसका भी रहता था क्योंकि जहाँ पे दिखते थे, खासकर बोत्सवाना का ना 300 kilometre when you enter Botswana, Kazungula से एक नाटा करके जगह 300 किलोमीटर, उसको एलिफेंट हाईवे बोलते हैं। तो अगर हाथी दिखते हैं तो वहाँ पे स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है, वहाँ पे रुक जाओ, कोई गाड़ी आएगी उसके पीछे पीछे पकड़ के वहाँ गाड़ी वाले आपको अपने बगल में रख के ले जाते हैं, क्योंकि एलिफेंट्स अटैक कर सकते हैं, सिंगल एलिफेंट है जो कुछ है।
ये पिरामिड्स के बारे में बताओ, ये क्या है?
वो सूडान के पिरामिड्स हैं, करीमा के। तो ये मतलब ये नूबियन जो डायनेस्टी थी, एक्चुअली नूबियंस अपने आप को ये फारो से भी बड़ा समझते हैं, ये सूडान की डायनेस्टी थी जिसने इजिप्ट पे भी 900 साल रूल किया।
हम्म,
तो ये उनके पिरामिड्स हैं, पर ये बहुत छोटे पिरामिड्स हैं। देखना आगे भी और फोटोग्राफ होंगे शायद इसमें। अच्छा ये तो
हमने कैंपिंग करी डेजर्ट में।
हाँ, रोज ही कैंप करता था यार मैं, मैं तो रोज ही कैंप कैंपिंग करता था।
डेजर्ट में ज़बरदस्त ठंड होती है कि
हाँ, रात को बहुत ठंडा हो जाता है, बहुत ठंडा हो जाता है रात को।
एज कोल्ड एज माउंटेन्स
हाँ, माउंटेन्स जितना तो नहीं, मतलब 1-2 डिग्री तो टेम्परेचर हो जाता है डेजर्ट में सर्दियों के मौसम में।
डेजर्ट में? okay. आ, पर वो पिरामिड्स के अंदर गए आप?
नहीं, ये पिरामिड्स बंद हैं इनके, इनमें कुछ नहीं, बहुत छोटे पिरामिड्स हैं ये।
ये सब आपके अफ्रीकन एडवेंचर्स हैं।
हम्म, ये लेक टुरकाना के रास्ते का फोटोग्राफ है ये वाला। हाँ, ये ये रास्ता ऐसा था, और भी होंगे इसमें फोटोग्राफ्स।
आपका माइंडसेट क्या होता है जब आप इतने लॉन्ग डिस्टेंस के लिए साइकिल कर रहे हो, आप बस अब्जॉर्ब कर रहे हो चीज़ों को?
आई लव इट यार। और दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं, मतलब बहुत बड़ा क्लेंजिंग प्रोसेस है ये, क्योंकि आपके आसपास कोई नहीं है, आपके दिमाग में कुछ नहीं चल रहा, आप भयंकर फिजिकल एक्सर्शन कर रहे हो and you are absolutely naked in thoughts, in your actions, कोई जज करने वाला नहीं है।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।